एक फोजी का दर्द क्या होता है, उन कुर्सी वालों को दिखाना चाहोंगी, बताना चाहोंगे एक फोजी की मजबूरी हमें मत छुट्टी दो, मत भत्ता दो, बस काम यही अब करने दो, चाहे वेतन आधा कर दो, पर कुतों में गोली भरने दो, हर हर मोधी, घर घर मोधी, यह नारा सर के पार गया, इक दो कोडी का जेहादी, सैनिक को थपड मार गया, सैनिक को थपड मार गया, अरे थपड खाए गदारों के, थपड खाए गदारों के, इतने भी मजबूर नहीं, हम भारत मा के सैनिक है, कोई भड़े के मजदूर नहीं, कोई भड़े के मजदूर नहीं, अब और नहीं लाचार करो, हम जीते जी मर जाएंगे, खुद को देख पाएंगे इस वर्दी पर शर्माएंगे फोजी वर्दी पर शर्माएंगे या तो कस्मीर उन्हें दे दो अरे सुन लो सुन लो दिल्ली वालो सुन लो या तो कस्मीर उन्हें दे दो या आरपार का काम करो अब सैना को दो जिम्मेदारी तुम दिल्ली में आराम करो तुम कु को सरदर्द बना कर छोड़ा है भारत के वीर जवानों को ना मर्द बना कर छोड़ा है मां का आचल सच रहे हम दागी भी बन सकते हैं दिल्ली गर्यूही मोन रही हम बागी भी बन सकते हैं हम बागी भी बन सकते हैं एक मा कस्मीर में पिटने वाले फोजी बेटे से क्या कहती है जब देखती है कि उसका बेटा किस तरह गदारों से थपड़ खा रहा है तो क्या कहती है कि फोन किया माने बेटे को तूने ना कटाई है तेरी बेहना से सब कहते बुझ दिल तेरा भाई है बुझ दिल तेरा भाई है अरे ऐसी भी क्या मजबूरी थी ऐसी क्यालाचारी थी कुछ कुछ कुछों की तोनी कैसे तुम सेरों पर भारी थी तुम सेरों पर भारी थी गीदड़ बेटा पैदा करके वह मा कहती है अब वो फोजी अपनी माा के बात सुनकर कहतا है के माह इतना भीलाचार नहीं था, माह मेरी मजबूरी थी उपर से पर मान नहीं था, चुपी बहुत जरूरी थी सरकारे ही पिटवाती है मा सरकारे ही पिटवाती है मा हम कौन गदारों से गोली का आदेश नहीं है दिल्ली के दर्बारों से गिन गिन कर मैं बदला लूँगा कसम याज खाता हूँ तु गुडिया से कह दे मा ना बुझ दिल उसका भाई है सुनकर नाटा लो यारो सिर्फ सुनकर नाटा लो यारो एक फोजी के दस बातों को अन्होनी होने से पहले फैला दो इन बातों को तुम फैला दो इन बातों को बहना के सच्चे भाई हो तो सब को बता दो इन बातों को एक फोजी का दर्द भरत मता की जे भरत मता की जे भरत मता की जे